क्या राहुल के कहने पर कमल नाथफ ने थामा शिवराज का हाथ? मद्य प्रदेश में कमल नाथफ ने 18 हुए मुख्य मंत्री के रूप में शपत ली राज़िपाल आनन दीबेन पटेल ने दोपहर दो बज कर 30 मिनट बजे उन्हें शपत दिलाई शपत ग्रहन समारोहों में पूर प्रधान मंत्री मनमुहन सिंग, कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी, NCP अध्यक्ष शरत पवार, हारुख अब्दुल्ला समेत दसान्य दलों के नेता मौजूद रहे इसके अलावा मध्या प्रधेश के चारपूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान, बाबुलाल गौर, दिग्विजे सिंगौर के लाश जोशी भी शपत ग्रहन में पहुँचे शपत ग्रहन के दोरान एक दिल्चस्प न जारा देखने मिला मंच पर आने के बाद कमल नातक नेताओं और लोगों का अभिवादन करते हुए अपने परिवार के पास जाकर बैट गए तबी मंच पर दूसरी ओर बैठे कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी ने उन्हें बुलाया और कान में उनके कुछ बात कही राहुल से बात करने के बाद कमल नातक बाकी नेताओं से मिलने के बजाए सीधे पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान के पास पहुँचे इस बीच जोतिरा दित्य सिंधिया भी वहां आ गये और दोनों ने शिवराज का हाथ थामा और लोगों का अभिवादन किया तीनों नेताओं को साथ देख लोगों में भी उत्साहब भर गया कमलनात के शपत ग्रहन में कॉंग्रेस के दिगज नेताओं के अलावा बाकी दलों के नेता भी मौजूद रहे कॉंग्रेस से पार्टी अध्यक्ष रावुल गांदी, पूर्व प्रदानमंत्री मनमुहन सिंग, सांसत जोतिरा दित्य सिंधिया लोगसभा में कॉंग्रेस के नेता मालिकार जुन खडगे, राजीव शुकला, करनाटा के पूर्वम मुख्यमंत्री सिधार मया, मंत्री डिशिव कुमार, पुढ्डु चेरी के मुख्यमंत्री नारायन सामी, राजस्थान के नय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, उप मुख मुख्यमंत्री सचिन पाईलन, आनन्द शर्मा, राजबबर मुझूद रहे, इसके आलावा हरियाना के पूर्वम मुख्यमंत्री भुपेंदर हुड़ा, उनके बेटे और सांसदी पेंदर हुड़ा, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजै सिंग, पूर्वनेता प्रति शरोन यादव, कांट लाल भूरिया, पंजाब में मंत्री नवजोत सिंग सिध्धू, विवेक तनखा मौझूद थे, मालूम हो कि कमलनाथ मंत्री मंदल का गठन 3-4 दिन में कर सकते हैं, कमलनाथ पहला बड़ा फैसला किसानों की कर्जमा फीका लेंगे, इसके बाद राज